Good morning student, this is your twelfth class chemistry और lesson number eleven we have completed, हमारा कंप्लीट हो गया था, उसके एनसीईआरटी क्वेश्चन आप कर लेंगे। और अब है लेसन नंबर ट्वेल्व जिसका एल्डिहाइड, कीटोन और कार्बोक्सिलिक एसिड। एल्डिहाइड, कीटोन और कार्बोक्सिलिक एसिड में भी वैसे ही है जैसे अल्कोहल फिनोल्स में था। सबसे पहले उसकी आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर, मतलब किस तरह से उसे लिखते हैं, जो हम पहले ही इलेवेंथ क्लास में डिस्कस कर चुके हैं कि किस तरह से आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर हम करते हैं। और उसके बाद आता है उसकी प्रिपरेशन, जैसे अल्कोहल की थी, फिनॉल की प्रिपरेशन थी, उसके बाद आता है उसकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टी। इसमें भी ऐसे ही आएगा, एल्डिहाइड कीटोन की प्रिपरेशन और कार्बोक्सिलिक एसिड की प्रिपरेशन, और उसके बाद आपका क्या है, कीटोन की ये फिजिकल प्रॉपर्टी, केमिकल प्रॉपर्टी। और इस चैप्टर में से कोई भी टॉपिक कट आउट नहीं हुआ है आपका, ठीक है। ये चैप्टर एज it is है, जैसा था वैसा ही है। तो सबसे पहले इसमें होता क्या है, इन तीनों में कॉमन क्या है, कार्बोनिल कंपाउंड। ये चैप्टर किस बेस पे है, कार्बोनिल कंपाउंड पे। कार्बोनिल कंपाउंड क्या है, कार्बोनिल सी ओ, ये होता है आपका carbonyl basically, C O group. यहाँ पर हम कुछ भी जोड़ सकते हैं, ठीक है। तो ये जो कार्बोनिल ग्रुप है ये आपके कंपाउंड बनाता है, और यही सारे एल्डिहाइड, कीटोन, कार्बोक्सिलिक एसिड, ये सारे आपके क्या है, कार्बोनिल कंपाउंड है। देखिए कौन कौन से होते हैं कार्बोनिल कंपाउंड आपके। सबसे पहला आपका एल्डिहाइड है, ये देखो aldehyde R C double bond H, ये सी एच ओ यानी कि सी डबल बॉन्ड ओ, ये कार्बोनिल ग्रुप है। इसके एक साइड एच है, एक साइड are है, तो ये क्या हो गया, एल्डिहाइड हो गया। आर क्या है, कोई भी एल्काइल ग्रुप, दोनों साइड एल्काइल ग्रुप है तो कीटोन हो गया। अगर एक साइड ओ एच है तो क्या हो गया, carboxylic acid, C O O H, ये कार्बोक्सिलिक एसिड यानी कि ये एसिडिक ग्रुप हो गया आपका, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका acid anhydride, C double bond O, दो कार्बोनिल ग्रुप आ गए आपके इसमें, ये आपका बन गया एसिड एनहाइड्राइड, ठीक है। और ये है ester, C double bond O, ये कार्बोनिल ग्रुप के साथ ओ आर ऑक्सी ग्रुप लग गया, alkoxy group R O group लग गया, तो आपका क्या बन गया, एस्टर। उसके बाद आता है अमाइड। अमीन में जब हम कार्बोनिल ग्रुप ऐड कर देते हैं तो बन गया आपका अमाइड, ठीक है। ये थे कुछ आपके कार्बोनिल कंपाउंड, ये जिनको हम, जिनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले नॉर्मल जो एल्डिहाइड और कीटोन यूज़ होते हैं हमारे, उनके कॉमन नेम देख लो एक तरह से। सबसे पहला है आपका C H three C H O acetaldehyde, ये सब क्या है, कॉमन नेम है जो आपको पता होने चाहिए। बेंजल्डिहाइड, बेंजीन के ऊपर सी एच ओ ग्रुप लगा हुआ है। यहाँ पे है टू ब्रोमो ब्यूटरल्डिहाइड, देखो बीटा पोजीशन पे ब्यूटरल ब्रोमो है, यहाँ पे ये आपका फंक्शनल ग्रुप है। फंक्शनल ग्रुप के साथ वाला कार्बन होता है अल्फा कार्बन, उसके साथ वाला कार्बन होता है बीटा कार्बन। बीटा कार्बन के ऊपर आपका क्या प्रेजेंट है, ब्रोमीन, तो इसलिए बीटा ब्रोमो हो गया। ब्यूटरल्डिहाइड मिथ प्रोप ब्यूट, चार कार्बन है तो ब्यूटरल्डिहाइड, ये इसका कॉमन नेम है बेटा। कॉमन नेम में एल्डिहाइड लगाते हैं पीछे हम, वैसे तो क्या लगाते हैं एल्डिहाइड में हम ए एल लगाते हैं, ठीक है। अगर इसका कॉमन नेम लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, इसका कॉमन नेम क्या लिखेंगे, इसका कॉमन नेम लिखेंगे हम one two three four, four है तो ब्यूट ब्यूटेन, ये फोर के लिए ब्यूटेन लिख दिया, एल्डिहाइड के लिए ए एल लिख दिया। इनको हम कंबाइन करेंगे अभी, ठीक है। कंबाइन कैसे करते हैं देखिए आप, ब्यूटेनल और one two three third position पे ब्रोमो है, तो थ्री ब्रोमो ब्यूटेन का बी छोटा, और इनको कंबाइन करने के लिए हम ई को हटा देंगे, ये जुड़ जाएंगे। ये आ गया आपका थ्री ब्रोमो ब्यूटेनल, ठीक है। इस तरह से ये इसका आईयूपीएसी नेम हो जाएगा। आईयूपीएसी नेम आपको लिखना आता ही है किस तरह से लिखते हैं, ठीक है। ये आपका एसीटोन है, C S three C double bond O C S three, acetone, acetophenone. अगर हम फिनोन, फिनोन ग्रुप, ये आपका बेंजीन ग्रुप है एरोमेटिक, इसके ऊपर हम ये लगा देते हैं आपका एसिटाइल ग्रुप, तो आपका एसिटोफिनोन हो गया। और ये दो बेंजीन के साथ सब सी ओ ग्रुप लगता है, आपका बेंजोफिनोन हो गया। तो ये जो आपका सी ओ ग्रुप है, जब सी ओ ग्रुप लग जाता है किसी में तो ऑक्सी आ जाता है उसमें, ठीक है, और वो होता है आपका कार्बोनिल ग्रुप। वो क्या होता है आपका कार्बोनिल ग्रुप। अब इस सी ओ ग्रुप का स्ट्रक्चर कैसा होता है वो हम डिस्कस करेंगे। देखो जरा, सी ओ ग्रुप का क्या होता है स्ट्रक्चर। सी ओ ग्रुप यानी कि आपका कार्बोनिल ग्रुप, कार्बोनिल ग्रुप का स्ट्रक्चर किस तरह से होता है देखिए जरा ध्यान से। तो कार्बोनिल ग्रुप का जो स्ट्रक्चर होता है उसमें क्या होता है, ये कार्बन है यहाँ पर, ठीक है, और ये ऑक्सीजन, इसके साथ बनाता है ये डबल बॉन्ड, ठीक है, ये कार्बोनिल ग्रुप है। ऑक्सीजन और इसके और फोर बॉन्ड बनाता है ना, मेनली मेनली फोर बॉन्ड बनाता है कार्बन आपका, चार वैलेंसी होती है तो चार बॉन्ड बनाएगा, ठीक है। चार कुछ भी अटैच हो सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे आर ग्रुप दोनों अटैच हो सकते हैं, यहाँ पे एच भी अटैच हो सकते हैं, ठीक है। तो डिपेंड करता है कि वो एल्डिहाइड है, कीटोन है, कार्बोक्सिलिक एसिड है, कौन सा फंक्शनल ग्रुप बनता है उसका। हम यहाँ पे कार-, कार्बोनिल ग्रुप का स्ट्रक्चर डिस्कस कर रहे हैं। क्या है कार्बोनिल ग्रुप का स्ट्रक्चर? सबसे पहले देखो कार्बन जो है कितने बॉन्ड बनाएगा आपके, सबसे पहले सिग्मा बॉन्ड, सिग्मा बॉन्ड, ये सिग्मा बॉन्ड बनाएगा कार्बन के साथ ऑक्सीजन, एक ऑक्सीजन के साथ सिग्मा बॉन्ड, एक दूसरा जो कार्बोनिल ग्रुप उसके साथ सिग्मा बॉन्ड, इस यहाँ पे ये वाला सिग्मा बॉन्ड, तो ये वाला कार्बन क्या है, तीन तो क्या बनाएगा, सिग्मा बॉन्ड बनाएगा। सिग्मा बॉन्ड में क्या होता है, सेंटर ओवरलैपिंग होती है। क्या होती है, सेंटर ओवरलैपिंग। आपने इलेवेंथ में पढ़ा होगा केमिकल बॉन्डिंग चैप्टर में, सेंटर ओवरलैपिंग क्या होती है, ये ऑर्बिटल होते हैं आपके, इस तरह से ओवरलैप करते हैं, तो सेंटर टू सेंटर ओवरलैपिंग होती है, तो ये सिग्मा बॉन्ड बहुत ही स्ट्रांग होता है, ठीक है। और ये जो कार्बन है ये क्या है, एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड है। क्या है ये, S P two hybridised carbon है, जिसके साथ आपके एल्काइल ग्रुप आके जुड़े होते हैं। अब ये जो बॉन्ड बनता है ये वाला, अब आपको पता है ऑक्सीजन में क्या होता है, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। तो ये जो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन होते हैं ये पाई बॉन्ड बना लेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन के जो ऑर्बिटल है वो इस तरह से शो होंगे, जैसे पाई ऑर्बिटल इस तरह से बनते हैं, ठीक है। इनमें क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन फिल हो जाएंगे, इनमें क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन फिल हो जाएंगे। पाई ऑर्बिटल हो गए, पाई ऑर्बिटल में पाई इलेक्ट्रॉन फिल हो गए, तो बॉन्ड क्या बनेगा, पाई बॉन्ड बनेगा इसमें। पाई बॉन्ड कैसे बनता है, साइडवेज ओवरलैपिंग से, इस तरह से, ठीक है, साइडवेज ओवरलैपिंग से बनता है आपका पाई बॉन्ड। तो तीन सिग्मा बॉन्ड हो गए, एक हो गया पाई बॉन्ड, ये कार्बोनिल का स्ट्रक्चर है। अब कार्बोनिल के स्ट्रक्चर में आपका जो ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन क्या है आपका, जो ऑक्सीजन है ये ऑक्सीजन है जो आपका ये यहाँ पर, ये क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है। क्या है ये, इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है। ये इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम क्या होते हैं, जो अपनी तरफ tendency to attract the shared pair of electron, ये होती है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। और जो एटम अपनी तरफ शेयर्ड पेयर इलेक्ट्रॉन खींच के रखे, शेयर्ड पेयर इलेक्ट्रॉन कौन से हैं, जिन इलेक्ट्रॉन की वजह से ये बॉन्ड बना हुआ है, ठीक है, वो इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींच के रखेगा, उसको हम इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम कहते हैं। तो इसकी वजह से क्या होता है, ये पार्श-, पार्शल नेगेटिव चार्ज और पॉजिटिव चार्ज आ जाता है किसके ऊपर, ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाता है और कार्बन के ऊपर क्या आ जाता है आपका, पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। और ये जो आपके, उम, यहाँ पे ये जो बॉन्ड बने थे, साइडवेज ओवरलैपिंग से बॉन्ड बने थे आपके, ठीक है, तो साइडवेज ओवरलैपिंग पे ये जो सिग्मा बॉन्ड है ये ऑन the plane बनते हैं, ठीक है। ऑन the plane मतलब ये जो प्लेन मान लो ये बोर्ड है, इसके ऊपर है ऑन the plane, और लेकिन जो ये जो, अ, पाई ऑर्बिटल से पाई बॉन्ड बनता है बिलो the plane और अबव the plane होते हैं इसके ऑर्बिटल, यानी कि ये ऊपर वाले अंदर की साइड होंगे, ये वाले ऐसे बाहर की साइड होंगे, above the plane below the plane, ठीक है। तो ये होते हैं above the plane below the plane और सिग्मा बॉन्ड आता होता है आपका प्लेन पर। तो ये था आपका कार्बोनिल का स्ट्रक्चर। ये क्या था आपका कार्बोनिल का स्ट्रक्चर। इसके बाद जो इन टेक्स्ट क्वेश्चन में इसके वो दे रखे हैं आपको, क्या दिए हुए हैं, नोमेनक्लेचर दिए हैं, वो आपको करने हैं फेयर नोटबुक में, ठीक है। और इसके वो हैं प्रिपरेशन है इसकी, प्रिपरेशन ऑफ एल्को, इसकी एल्डिहाइड और कीटोन्स की, उनको आप एक बार रीड आउट ज़रूर करेंगे। Thank you and have a nice day.